हेलो फ्रेंड्स, Neelima Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी की चटनी, जो आठ दिन तक फ्रिज में स्टोर की जा सकती है। मेथी को धोकर तीन चार पानी से साफ़ कर लिया है। इसका पानी पूरा सुखा लिया है। मेथी को हमने काट के भी पानी सुखा लिया है। बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है, हींग डालेंगे। हींग से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है चटनी में। राई डालेंगे, जीरा डालेंगे, सफ़ेद तिल्ली डालेंगे आधा चम्मच, लहसुन डालेंगे बारीक किया हुआ। लहसुन से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है चटनी में। हरी मिर्च और लाल मिर्च ले लिए काट के, वो भी डालेंगे। आप भी ज़रूर बनाएँ और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि कैसी बनी आपकी चटनी। हल्दी पाउडर डालेंगे, धना पाउडर डालेंगे और चलाएँगे दो मिनट के लिए। मेथी डालेंगे, मेथी डालकर दो मिनट चलाएँगे। ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। मेथी की चटनी दाल चावल के साथ मिलाकर खाएँ, बहुत बढ़िया लगती है, स्वाद भी बढ़ जाता है। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। खुले में पकाएँगे जिससे मॉइस्चर सूख जाए। मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जिससे आने वाली रेसिपी आप तक पहुंच जाए। ये देखिए चटनी बनकर तैयार है। गैस बंद कर देंगे, मूंगफली पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। सर्विंग डिश में निकाल लेते हैं। मेथी की चटनी कितनी सुंदर लग रही है। नारियल से सजाकर परोसें। मेथी की चटनी रोटी और पराठे में भरकर रोल बनाकर सफ़र में भी ले जा सकते हैं। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.